बिस्मिल्हार्मान रहीम असलाम आलेकुम क्या हाल चाले आप सबके आज मैं आपके लिए लहीं बंबी बिर्यानी मसाला जो लोग बहुत शौक से खाते हैं और चलते हैं रेसिपी की तरफ यह मैंने पैन में आयल ले लिया है इसको मैंने बहुत अच्छी तरह से गरम करती है इसके साथ इसके अंदर में पैस शामिल कर दूंगी यह मैंने दो अदक प्यास लिये इसको मैंने बारी काट लिया है ताकि बहुत अच्छी तरह से फ्राइब हो गोल्डन ब्राउन करने से इसको अपरना कलर भी अच्छा आता है और पेसने भी अच्छी हो जाती है मैंने पैस को ब्राउन कर रहे है उसको हमने ज़्यादध ब्राउन नहीं करना हना है हल्का राउन रखना है वैसे तो सबी चुक से खाते हैं कि पलाव चुक से खाते हैं आप लोग में से खाते हैं सब्सक्राई घ्लक सहते हैं प्लाव कहा जाता है और बच्छे का जादा पसंद किया जाता है बने जब चिकन के यह आप देख सकते हैं कि लाइट गुल्डन हो चुकिया हमें से जादा नहीं करना है असी उस पर हम इसके अंदर अधक लगस्ण का पेज डालते हैं दो टेबिल इसकून चो खाने वाली होत मेरे देखें सकाता हैं और बहुं कर दाते हैं तो बने चामल के लाच साथ के लुकिल पर नहीकर देंगे हैं अवं स्के दूपनेगे वह करें दो qtna कहली नियुक्त अच्छा मन्साले के 向么 च्मच साथ में पूल िूंहां अगर काम है तो फिर हम इसमें दुबारे शामिल कर लेंगे अब हम इसको बहुत अच्छी तरह से चम्मच चला चला कर भूलेंगे अलकल का पाइड़ कर ताके बहुत अच्छी तरह से मसाला भूंच जाए यह देखे मैंने हड़ी वाला गोश्ट इस्तिमाल किया आप चाहे तो बगार पाइज तन के साद भीकार सकते हैं 100.000-358.000 इसने नकान पाइड़ आदा किलो आँड़ी किलो आलू लिये हैंि अदे हैं 10.000 पाणा बहुत अच्छी तरह सेम हुआ और के निच काट पहँती हैं कि हालो를 कर दोते हम देगा हैं 10.000 कि मैं बदो हमारी हमें जड़ते साथ ह्त करना है कि जिसमें अलू बहुत अराम से गल जाएं गोश्ट हमारे पहले ही तैयार है इसको हम धखकर थलकियाच पर रख देंगे तकरीबन 10 मुंट के लिए दस मुंट हमारे अलू बहुत अच्छे से गल कर त्यार हो जाएंगे यह चेक करेंगे यह देखे माशाला से बहुत अच्छी तरह से भून के त्यार हो चुकिए इसका पाने बिल्कुल खुश्क हो चुका है आलू भी इसके बिल्कुल ड़न हो चुके हैं गोश्टो पहले ही तैयार था यह बिल्कुल ड़न हो चुकिए है अब हम इसको सिर्फ तैह लगाएंगे सबसे पहले हम इसके अंदर चामल की एक तया बिचाएंगे इसके साथ जो हमने यह अकनी बना के रखी इसका मसाला हम डालेंगे इसके मैंने बहुत अच्छी तरह से भूली और चामलों को भी मैंने गला लिया पास इसमें एक कनी रह गई है ताकि हम इसके जब हम दंपे रखेंगे तो बहुत अच्छी तरह से गल कर प्यार हो जाएंगे चाहिए अब दुबारत से चामलों की तया इसके बढ़ डालेंगे आप चाहें तो यह दो ट्रिप उसमें भी कर सकते हैं चामल बिछाएं फिर इसमें अकनी डालें फिर चामल बिछाएं विकिन मैंने सिर्फ एक ही तया बिछाई है क्योंकि मेरे पास मैं कम पिरियानी बना रही हू अकु है कि मैंने परने बतायाथ है कि मैंने आदा किलो चांवाली है और आदधे ही किलो गोच्त और आदा क्यों आलो है मेरे तहलक चुके इसके साथ ही मैं इसके इसके सटेंदर सर्दी का रंग डालायों यहическая छाएं तो ढाले ऊप्स्ष North did इसके साथ हैं we putty ने डालेंगे मैं और नही डालाए मैं आक्षी में चामलों के लुप जालती है नंदेचे पूछा नालें तरह नहीं अब चाहें तो डालें नहीं चाहें तो नहीं भी डालें इसके साथ ही मैं इसके अंदर एक नईबू बैट निचोड़ दूँगी ताकि इसका बहुत ही अच्छा सा प्लेवर आज़े देखे मैंने इसमें सब मसाले शामिल कर दिये अब मैं इसको ढखकर तक दस में तक दम दूँगी ताकि बहुत अच्छीता से बिराणी त्यार हो इसमें बहुत अच्छीता से भाप आ चुकी है अब मैं इसको आपको डिश आउट करके दिखाते हैं यह आप इसका फाइनल लुक देख सकते हैं बहुत ही मज़ितार हो और देखें कम वक्त में त्यार होगी अकर आप इसको गोश्ट को पहले से बाइल कर लेंगे तो हाफिस